पूरी दुनिया जहान जो है वो लैप्टोप पे काम करता है ठीक है हर इनसान के पास एक लैप्टोप पे लैप्टोप एक आम जिंदगी का हिस्सा बन गया है कौन सा लैप्टोप जो लैप्टोप अपन यूज करते हैं जिसका लिड उपर से बंद होता है इसका भी एक नाम होता है दोस्तों हर एक device का एक form factor होता है और जो अपना laptop अपन यूज करते ना इसका नाम है clamshell design clamshell design का मतलब यह है कि वो design एक laptop की जिसमें जो screen है वो keyboard की उपर बंद हो जाए और I think सभी के पास यही laptop है clamshell design का तो थोड़ा सा अपन बात करते हैं laptops के बारे में देखो portable computer जो है उ काफी time से चल रही थी और Osborne 1 एक निकला था portable computer उससे पहले भी portable computer निकले थे calculation purpose के लिए लेकिन clamshell design का सबसे पहला portable computer निकला जो की आगे जाके standard design बन गया laptops के लिए वो क्यों आया और कब आया तो दोस्तों इस सवाल का जो answer है वो अपने पास है space race अब Apollo mission है astronauts को मिरे को उपर भेजना है काफी risky affair होता है because जब rocket उपर जा रहा है तो सारे जो parameters है उनको अपने को check में भी रखना है अपने को communication बना के रखना है जो अपन जब धरती पे होते हैं तो अपने पे G का वो लगता है force नीचे की side लेकिन जब अपन रोकेट में जा रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि एक तरीके से मालो हाथ उठा के अपने नाक पे खुझली करना भी बहुत बड़ा task है अभी तो बस हो गई ठीक है फिर आप microgravity में चले जाते हो जहां पे आप सीधे हो टेडे हो लेटे हो होते हैं पहला वजन मास्किता लेकर जा सकते हैं और दूसरा space जगे तो कुछ ऐसा solution चाहिए था जो robust हो जो की portable हो हलका हो और साथ में जगे भी कम ले तो जब इसके उपर मतलब क्या कितना जब solution ढूंडा गया इसका तो finalize जो किया गया 1980s की बात कर रहा हम उससे पहले तो वह standard जो portable computer होते थे जो की मैं कह सकता हूँ calculation purpose के लिए होते थे एक छोटी screen होती थी लेकिन जो laptop type का जो पहला अपन बात करें कि जो एक setup design हुआ था NASA के लिए design जो हुआ था वो करा था grid system नाम की एक company में उस वक्त market में Osborne 1 नाम का भी एक portable computer चलता था लेकिन वो clamshell design का नहीं था यानि वो उस design का नहीं था उस form factor का नहीं था जो कि अपन आज कल use करते हैं तो मैं कह सकता हूँ कि जब space race हुई जब technology को आगे भागना पड़ा जब necessity जरूरत पैदा हुई तो कहते हैं ना कि जरूरत ही एक नई खोज की जनिनी होती है तो वही बात यहाँ पे भी हुई नासा को चाहिए था एक ऐसा setup जो की portable हो हलका हो robust हो and we got what we have on the screen यह जो आप देख रहे हैं अगर आप इसको देखेंगे तो आज कल जो अपन laptop यूज करते हैं पोलमस्ट इसी जैसा तो है keyboard है थोड़ी keys बढ़ गई है थोड़ा display पूरा बढ़ा हो गया है बस एक और चीज है अगर आप इसको देखेंगे तो it needs a cable यह power cable चाहिए इसको क्योंकि इसमें battery नहीं थी अब आज कल अपने पास batteries आ गई है तो मैं यह कह सकता हूँ कि किसी हद तक एक particular point तक मैं यह कह सकता हूँ और बहुत comfortably कह सकता हूँ कि जो space race थी उन्होंने अपनी life को बहुत आसान करा क् space race की जो जरूरत थी एक portable computer की एक robust system की वही convert हुई आज की तारह में जो अपने पास clamshell design के laptops हैं जो आप यूज करते हैं जो मैं यूज करता हूँ जो हर एक इनसान यूज करता है तो दोस्तों यह था एक छोटा सा वीडियो अब एक छोटी से एक और बात में आगर बताऊं आपको इन्हीं Apollo mission से related या आपी technology से related तो यह है कि Apollo mission जब हुआ था जो पहला इंसान इसान पर गया था वो 1980s में नहीं गया था वो 1960s में गया था यह बात धान रखना ठीक है उस वक्त portable system थे मैं बात कर रहा हूँ laptop की technology धीरे धीरे बढ़ी है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सबसे पहली बार जब Apollo mission गया जब नीला विस्टोंग ने चान पर गदम रखा तो he already had a laptop नहीं उनके पास portable systems थे लेकिन हाँ यह कह सकते हैं कि जो घरों में computer use होते हैं कहीना कहीं उसका जो design है वो भी Apollo mission के initial जो rudimentary days थे तभी चालू हो गया था क्योंकि उसी design को आगे बढ़ाते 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 अपने कोई desktops बने जो अपने desktop computer थे ना monitor अलग, keyboard अलग वो बने कहीना कहीं जो mouse है उसका जो design है वो भी Apollo missions के थूरू NASA के जो space acceleration programs थे उसके थूरू आया था तो कुल मिलाके अगर एक line में, सीधी line में कहा जाए तो मैं ही कह सकता हूँ कि आज की टारिक के जो laptops आप use करते हैं, जो mouse आप use करते हैं कहीं ना कहीं उसका जो credit है वो space race को जाता है so we can comfortably say कि thanks to the Sputnik mission जिसने space race को चालू किया और NASA ने उसको इतना आगे बढ़ाया कि अपनी life को comfortable बना दिया